ओम शांति ओम शांति आज 9 एप्रेल दोहजार चौबिस दिन मंगलवार की साकार मुरली आईए अब सुनते हैं मीठे मीठे बाप दादा के मधूर महवा क्यों को मीठे बच्चे अब तुम्हारी सब तरफ से रगें तूट जानी चाहिए क्योंकि घर चलना है कोई ऐसा विकर्म ना हो जो ब्राह्मन कुल का नाम बदनाम हो प्रश्न बाप किन बच्चों को देख देख बहुत हर्शित होते हैं कौन से बच्चे बाप की आँखों में समाई हुए हैं उत्तर जो बच्चे बहुतों को सुखदाई बनाते सर्विसेबल हैं उन्हें देख देख बाप भी हर्शित होते हैं जिन बच्चों की बुद्धी में रहता है कि बाबा से ही बोलू बाबा से ही बात करू ऐसे बच्चे बाप की आँखों में समाई रहते हैं बाबा कहते मेरी सर्विस करने वाले बच्चे मुझे अतिप्रिये हैं ऐसे बच्चों को मैं याद करता हूँ ओम शांती मीठे मीठे रुहानी बच्चे यह तो जानते हैं कि हम बाप के सामने भी बैठे हैं वह बाप फिर टीचर के रूप में पढ़ाने वाला भी है, वही बाप पतित पावन सद्गति दाता भी है, साथ ले जाने वाला भी है और रास्ता भी बहुत सहज बताते हैं, पतित से पावन बनाने लिए कोई महनत नहीं देते हैं, कहां भी जाओ, घूमते फिरते, विलायत में जाते, सिर्फ अपने को आत्मा समझो, सो तो समझते हैं, परन तु फिर भी कहते हैं, अपने को आत्मा निश्य करो, दे अभिवान को छोड़ कर आत्म अभिमानी बनो, हम आत्मा हैं, शरीर लेते हैं, पाट बजाने लिए, एक शरीर से पाट बजाए, फिर दूसरा शर लेते हैं, किसका पाट सो वर्ष का, किसी का असी वर्ष का, किसी का दो वर्ष का, किसी का छे मास का, कोई तो जनम दे ही खत्म हो जाते हैं, कोई जनम लेने से पहले गर्भ में ही खत्म हो जाते हैं, अब यहां के पुनर जनम और सत्युग के पुनर जनम में रात दिन का फरक ह यहां गर्ब से जनम लेते हैं तो इसको गर्ब जील कहा जाता है सत्युग में गर्ब जील नहीं होता वहाँ विकर्म होते ही नहीं रावन राज्ये ही नहीं बाप सब बातें समझाते हैं बेहत का बाप बैट इस शरीर द्वारा समझाते हैं इस शरीर की आत्मा भी सुनती है सुनाने वाला ज्यानसागर बाप है जिसको अपना शरीर नहीं है वह सदेव शिव ही कहलाते हैं जैसे वह पुनर जनम रहीते हैं वैसे नाम रूप लेने से भी रहीते हैं उनको कहा जाता है सदा शिव सदेव लिये शिव ही है जिस्म का कोई नाम नहीं पढ़ता इसमें परवेश करते हैं तो भी इनके जिस्म का नाम उन पर नहीं आता तुम्हारा यह है बेहद का सन्यास वेहद के सन्यासी होते हैं उनके भी नाम फिरते हैं तुम्हारे नाम भी बाबा ने कितने अच्छे अच्छे रखे, ड्रामा अनुसार जिनको नाम दिये वे गायब हो गए, बाप ने समझा हमारे बने हैं तो जरूर कायम रहेंगे, फरक्ती नहीं देंगे, पर अंतु दे दिया तो फिर नाम रखने से फायदा ही क्या, सन्यासी भी फिर घर लोटाते हैं, तो फिर पुराना नाम ही चलता है, घर में लोटते तो हैं ना, ऐसे नहीं कि सन्यास करते हैं, तो उनों को मित्र संबंदियादी याद नहीं रहते हैं, कोई को तो सब मित्र संबंदियादी याद आते रहते, मौह में फस मरते हैं, रग जुटती रहती है, कोई का तो जट connection तूट पड़ता है तोड़ना तो है ही बाप ने समझाया है, अभी वापिस जाना है, बाप खुद बैठ बतलाते हैं, सुभा को भी बाबा बता रहे थे ना देख देख मन में सुख हो वक्त, क्यों? आँखों में बच्चे समाय हुए हैं, आत्माई नूर हैं ही, बाप भी बच्चों को देख देख खुश होता है न? कोई तो बहुत अच्छे बच्चे होते हैं, सेंटर संभालते हैं, और कोई प्रहमन बन फिर विकार में चले जाते हैं, तो वो नाफरमान बरदार होते हैं, तो यह बाप भी सर्विसेबल बच्चों को देख देख हर्शित होते हैं, बेहद का बाप कहते हैं, यह तो कुल कलंकित निकला, ब्रामन कुल का नाम बदनाम करते हैं, बच्चों को समझाते रहते हैं, किसी काला मुह कर दिया माया ने धोखा दे दिया माया के तूफान बहुत आते हैं बाप कहते हैं काम कटारी चलाई तो यह भी एक दो को दुख दिया इसलिए प्रतिग्या कराते हैं बलड निकाल कर भी उनसे बड़ा पत्र लिखते हैं आज वह हैं नहीं बाप कहते हैं अहो माया तुम बड़ी जबर्दस्त हो ऐसे ऐसे बच्चे जो बलड से भी लिख कर देते हैं तुम उनको भी खा लेती हो जैसे बाप समर्थ है माया भी समर्थ है आदा कल्प बाप की समर्थी का वर्षा मिलता है आदा कल्प फिर माया वह समर्थी गवाँ देती है यह है भारत की बात देवी देवता धर्मवाले ही सालवेंट से इनसालवेंट बनते हैं अभी तुम लक्ष्मी नारायन के मंदिर में जाएंगे तो तुम वंडर खाएंगे इस घराने के तो हम थे अभी हम पढ़ रहे हैं इनकी आत्मा भी बाबा से पढ़ रही है आगे तो जहां तहां तुम माथा टेकते थे अभी ज्यान है हर एक के सारे 84 जन्मों की बायोग्राफी को तुम जानते हो हर एक अपना पाट बजाते हैं बाबा कहते हैं बच्चे सदेव हरशित रहो यहां के हरशित पने के संसकार फिर साथ ले जाएंगे तुम जानते हो हम क्या बनते हैं बेहद का बाब हमको यह वर्सा दे रहे हैं और कोई भी दे न सके एक भी मनुश्य नहीं जिसको पता हो यह लक्षमी नारायन कहां गए समझते हैं जहां से आए वहां चले गए अब बाब कहते हैं बुद्धी से जज करो बग्ती मार्ग में भी तुम वेद शास्त्र पढ़ते हो अभी मैं तुमको ग्यान सुनाता हो तुम जज करो भग्ती राइट है या हम राइट हैं बाप राम है राइटियस रावण है अन राइटियस हर बात में असत्य बोलते हैं यह ज्यान की बातों के लिए कहा जाता है तुम समझते हो पहले हम सब असत्य बोलते थे तान पुन्यादि करते भी सीधी नीचे ही उतरते हैं तुम देते भी हो आत्माओं को जो पापात्मा पापात्मा को देते तो फिर पुन्यात्मा कैसे बनेंगे वह आत्माओं की लेंदेन होती ही नहीं या तो लाखो रुपे का कर्ज लेते रहते हैं इस रावण राज्य में कदम कदम पर मनुश्यों को दुख है अभी तुम संगम पर हो तुम्हारे तो कदम कदम में पदम है देवताएं पदम पती कैसे बने ये किसी को भी पता नहीं है स्वर्ग तो जरूर था निशानिया है बाकि उन्हें ये पता नहीं रहता कि कौन से कर्म किये है अगले जन्म में जो रज्य मिला वे तो यही नई स्रिष्टी तो फालतू खयालात होते ही रहे उसको कहा ही जाता है सुख धाम पांच हजार वर्ष की बात है तुम पढ़ते हो सुख के लिए पावन बनने के लिए अथा युक्तिया निकलती है बाप कितना अच्छी रीती समझाते है शान्ती धाम आत्माओं के रहने का स्थान है उसे स्वीट होम कहा जाता है जैसे विलायत से आते हैं तो समझेंगे अभी हम अपने स्वीट होम में जाते हैं तुम्हारा स्वीट होम है शांती धा, बाप भी शांती का सागर है ना, जिसका पाठ ही पिछाडी में होगा, तो कितना समय शांती में रहते होंगे बाबा का बहुत थोड़ा पाठ कहींगे, इस ड्रामा में तुम्हारा है हिरो हिरोईन का पाठ, तुम विश्व के मालिक बनते हो, ये नशा कभी और कोई में हो ना सके, और कोई की तकदीर में स्वर्ग के सुख है ही नहीं, ये तो तुम बच्चों को ही मिलते हैं, जिन बच्चों को बाप देखते हैं, कहते हैं बाबा तुम ही से बोलू, तुम ही से बात करू, बाप भी क केहते हैं, मैं तुम बच्चो को देख देख बड़ा हर्शित हो ता हूँ, हम 5000 वर्ष के बाद आए हैं, बच्चो को दुखदाम से सुखदाम में ले जाते हैं, क्योंकि कामचिता पर चड़ते चड़ते जलकर भस्म हो पड़े हैं, अब उनको जाकर कबर से निकालना है, आत से ही तालुक रखना है तुम्हारा कहना भी था आप आएंगे तो आपके सिवाए और कोई नहीं आपकी ही मत पर चलेंगे श्रेष्ठ बनेंगे काते भी हैं उँच ते उँच भगवान है उनकी ही मत भी उँचे ते उँची है बाग खुद कहते हैं रावन भी चला आता है तुम पुछो रावन को कब से जलाते हो क्यों जलाते हो कुछ भी पता नहीं अर्थ ना समझने के कारण कितना शादवाना करते हैं बहुत विजिटर्स आधी को बुलाते हैं जैसे सेरेमनी करते हैं रावन को जलाने की तुम समझ नहीं सकते रावन को कब से बनाते आते हैं दिन प्रती दिन बड़ा बनाते जाते हैं कहते हैं यह परमपरा से चला आता है परंतु ऐसे तो हो नहीं सकता आखरीन रावन को कब तक जलाते रहेंगे तुम तो जानते हो बाकी थोड़ा समय है फिर तो इनका राज्य ही नहीं होगा बाप कहते हैं यह रावन सबसे बड़ा दुश्मन है इन पर विजय पानी है मनुश्यों की बुद्धी में बहुत सी बाते हैं तुम जानते हो इस ड्रामा में सेकंड बाई सेकंड जो कुछ चलता आया है वह सब ड्रामा में नूंद है तुम तिथी तारीक सारा हिसाब निकाल सकते हो कितना घंटा, कितने वर्ष, कितने मास हमारा पाट चलता है यह सारा ग्यान बुद्धी में होना चाहिए बाबा हमको यह समझाते है बाप कहते हैं मैं पतित पावन हूँ तुम मुझे बुलाते हो कि आकर पावन बनाओ पावन दुनिया होती है शांती धाव और सुख धाव अभी तो सब पतित हैं हमेशा बाबा बाबा कहते रहो यह भूलना नहीं है तो सदेव शिव बाबा याद आएगा यह हमारा बाबा है पहले पहले यह बेहद का बाबा बाबा कहने से ही वर्से की खुशी में आते हैं सिर्फ भगवान और इश्वर कहने से कभी ऐसा विचार नहीं आएका सब को बोलो बेहद का बाब समझाते हैं ब्रह्मा द्वारा यह उनका रत है उनके द्वारा कहते हैं मैं तुम बच्चों को यह बनाता हूँ। इस बैज में सारा ग्यान भरा हुआ है। पिछाडी में तुमको यही याद रहेगा। शांती धाम, सुख धाम। दुख धाम को तो भूलते जाते हैं। यह भी जानते हैं। फिर नंबर वार सब अपने अपने टाइम पर आएंगे। इसलामी, बोधी, क्रिश्यन आदी कितने धेर हैं। अनेक भाश आएं हैं। पहले था एक धर्म, फिर उनसे कितने निकले हैं। कितनी लड़ाईयां आदी लगी हैं। लड़ते तो सब हैं क्योंकि निधन के बन जाते हैं न। अभी बाप कहते हैं मैं तुमको जो रज्य देता हूं वे कभी कोई तुमसे छीन न सके। बाप स्वर्ग का वर्सा देते हैं जो कोई छीन न सके। इसमें अखंड, अटल, अडोल रहना है। माया के तूफान तो जरूर आएंगे, पहले जो आगे होगा वे तो सब अनुभव करेगा न। बिमारियां आदी सब हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगी, इसलिए कर्मों का हिसाब किताब बिमारियां आदी जदा आएं तो इसमें डरना नहीं है। ये सब पिछाडी की हैं, फिर होंगी नहीं, अभी सब उथल खाएंगी, बूडो को भी माया जवान बना देगी, मनुश्यवान प्रस्तवस्ता लेते हैं, तो वहाँ फीमेल्स नहीं होती हैं, सन्यासी भी जंगल में चले जाते हैं, वहाँ भी फीमेल्स नहीं होती हैं, को मंद में भी बुद्धी जाती है, इसलिए बाबा कहते हैं, भाई भाई देखो, शरीर का नाम भी नहीं, यह बड़ी उची मन्जिल है, एकदम चोटी पर जाना है, यह राजधानी स्थापन होती है, इसमें बड़ी महनत है, कहते हैं, हम तो लक्षमी नाराइन बनेंगे, बाप कहते हैं, बनो, शरीमत पर चलो, माया के तूफान तो आएंगे, करमेंद्रियों से कुछ भी नहीं करना है, देवाला आदि तो ऐसे भी मारते रहते हैं, ऐसे नहीं कि ज्ञान में आए हैं तब देवाला मारा, ये तो चला आता है, बाप तो कहते हैं, मैं आया ही हूँ तुमको पतित से पावन बनाने, कब बहुत अच्छी सर्विस करते हैं, और उको समझावनती फिर देवाला मारनती, माया बड़ी जबर्दस्त है, अच्छे अच्छे गिर पड़ते हैं, बाप बैठ समझाते हैं, मेरी सर्विस करने वाले बच्चे ही मुझे प्रिय लगते हैं, बोतों को सुखदाई बनाते हैं, ऐसे बच्चों को याद करता रहता हूँ, अच्छा, मीठे मीठे, सिकी लदे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड बॉनिंग और नमस दे दारना के लिए मुख्य सर किसी के भी नाम रूप में फसकर कुल कलंकित नहीं बनना है माया के दोखे में आकर एक दोखो दुख नहीं देना है पाप से समर्थी का वर्सा ले लेना है सदाहर्शित रहने के संसकार यहां से ही भरने है अब पाप आतमाओं से कोई भी लेंदेन नहीं करनी है बिमारियों आदि से डरना नहीं है सब हिसाब किताब अभी ही चक्तू करनी है वर्दान विल पावर द्वारा सेकंड में व्यर्थ को फुल स्टॉप लगाने वाले अशरीरी भव अब आप दादा के वर्दान को विस्तार में समझेंगे सेकंड में अशरीर बनने का फाउंडेशन यह बेहत की वेराग्य वरती है यह वेराग्य ऐसी योग धरनी है उसमें जो भी डालो उसका फल फौरन निकलता है तो अब ऐसी विल पावर हो जो संकल्प किया व्यर्थ समाप्त तो सेकंड में समाप्त हो जाए जब चाहो जहां चाहो जिस स्थिती में चाहो सेकंड में सेट कर लो सेवा खींचे नहीं सेकंड में फौल स्टॉप लग जाए तो सहजी अशरीरी बन जाएंगे स्लोगन बाप समान बनना है तो बिगड़ी को बनाने वाले बनो ओम शांती